हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु, स्वाद चैनल में आप लोगों का आज एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं ना टेस्टी वाला चटपटा वाला अचार, ये आंवले का अचार है और इसको बनाने में सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट लगे हैं। पाँच मिनट में ये टेस्टी वाला अचार बनके हो जाता है रेडी। आइए फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि मैंने इसे कैसे बनाया है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले फ्रेंड चाहिए आंवले। ये मैंने लिए आंवले, ये करीब नौ दस आंवले हैं जिनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है, फिर अच्छी तरह से कपड़े से पोंछ लिया है। साथ में मैंने लिए करीब दस बारह हरी मिर्चें। हरी मिर्च की क्वांटिटी को आप बढ़ा भी सकते हैं या कम भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। अब आपने क्या करना है कि जो आंवले हैं उनको हमने करना है ग्रेट और जो हरी मिर्चें हैं उनको हमने ऐसे मोटा मोटा कट कर लिया है और उसको डाल देंगे हम चॉपर में और इसे हमने चॉप करना है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है ना तो आप इसको मिक्सी में भी कर सकते हैं। बस मिक्सी में डालिए और एक बार मिक्सी को ऑन कीजिए, एक बार बंद कीजिए, यानी पल्स मोड पे इसे आप हल्का सा मोटा मोटा सा तोड़ लीजिए। मतलब मिर्च को हमने सिर्फ तोड़ना है, पीसना नहीं है बारीक। अब मैंने लिए आंवले और हमने इसको क्या करना है, आंवलों को करना है ग्रेट। आप कोई भी कद्दूकस आपके घर में हो ना वो ले लीजिए। कद्दूकस में दो साइड होते हैं, एक बारीक वाला और एक मोटा वाला। जो मोटा वाला साइड होता है ना उससे हमने इसको ग्रेट कर लेना है। बहुत ईजिली ये ग्रेट हो जाता है। ये देखिए हरी मिर्च को भी हमने चॉप कर लिया है और आंवलों को भी कद्दूकस कर लिया है। अब बारी आती है इसको बनाने की। तो आपने क्या करना है, गैस पे मैंने रखी है कढ़ाई, उसमें डाला है हाफ बाउल भर के मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि इसका जो मज़ा है ना वो मस्टर्ड ऑयल में ही आता है। जब तेल बिल्कुल धुआंधार गर्म हो जाए ना तो बस आपने फ्लेम को अपनी हाई रखना है और हाई फ्लेम पर ही इस आंवले को डाल दीजिए और बढ़िया सा इसको सिर्फ एक मिनट तक चला लीजिए तेल के साथ में। इसमें कोई भी आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है, बिना किसी मेहनत के बहुत ही आसानी से ये आपका टेस्टी वाला अचार बनके हो जाता है रेडी। आप इसे किचन में खड़े खड़े ही दो मिनट में बना सकते हैं, कोई भी खास तैयारी करने की आपको इसके लिए ज़रूरत नहीं है। तो बस मैंने इसे एक मिनट तक भून लिया है और अब इसमें डाल दी है जो हमने चॉप करी थी ना हरी मिर्च, उनको डाल दिया है। हरी मिर्च को डालने के बाद आपने क्या करना है, मैंने इसमें डाली है हाफ टी स्पून भर के पिसी हुई हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून डाला है मैंने इसमें सौंफ, जो अचार वाली सौंफ होती है ना मोटे वाली, उसको मैंने बस दरदरा कूट लिया था, तो एक टेबल स्पून सौंफ डाली है। हाफ टेबल स्पून डाली है मैंने इसमें मेथी दाना, उसको भी मैंने दरदरा सा कूट लिया था। थोड़ी सी कलौंजी डाली है और साथ में डाली है हाफ टी स्पून भर के हींग और डेढ़ टेबल स्पून डाला है नमक। हींग का फ्लेवर फ्रेंड्स इसमें बहुत ही गजब का आता है, तो हींग को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। हाँ, अगर आप लहसुन डालना चाहते हैं इसमें तो आप लहसुन को भी चॉप करके डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इस समय लहसुन इसमें नहीं डाला है। बस अब हाई फ्लेम पर ही आपने इन सब मसालों के साथ में इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, यानी इसे सिर्फ तीन चार मिनट तक ही आपने हाई फ्लेम पर चलाना है और आपका अचार बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और लास्ट में मैंने डाल दी है इसमें एक टीस्पून भर के कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च मैं सिर्फ इसमें कलर के लिए डाल रही हूँ, बाकी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का कोई रोल नहीं है। उससे क्या होगा कि बस कलर अच्छा आ जाता है, क्योंकि तीखेपन के लिए तो हमने इसमें हरी मिर्च डाली है। अगर आपके पास है तो आप कश्मीरी लाल मिर्च डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं।
और हाँ फ्रेंड्स, एक बात तो मैं आपसे कहना भूल ही गई, तब तक आप फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक के बटन को ज़रूर हिट कीजिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं वो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। बस तीन चार मिनट बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा ना तो देखिए बढ़िया सा चटपटा वाला तीखा अचार बन के हो गया है रेडी। आंवला वैसे ही बहुत अच्छा होता है और सिर्फ सर्दियों में ही आता है, तो जब तक ये आ रहा है ना तो आप फटाफट से इसका अचार बना लीजिए। बिना किसी खास मेहनत के पाँच मिनट में ये बन के रेडी हो जाता है और खाने में इतना अमेजिंग लगता है ना कि आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो आप इसे बार बार बनाएंगे। और ये इतनी जल्दी ख़त्म होता है ना कि आप देखिएगा आप इसे तुरंत खा सकते हैं। आपने इसको कुछ भी रखने की ज़रूरत नहीं है कि आज बनाया है तो हम कल खाएं, धूप में रखें, ना धूप में रखना है ना कुछ करना है। जैसे ही आपने इसको बनाया है आप इसको तुरंत खा सकते हैं, इतना मज़ेदार लगता है। आप इसे सिंपल जो पराठा होता है फीका वाला उसके साथ खाइए, स्टफ पराठा के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, खाने में बहुत मज़ेदार लगता है। एक बार मेरे कहने पर आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, देखिएगा आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। तो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है और ठंडा होने के बाद मैंने इसे एक जार में भर दिया है। ये मेरे घर में बहुत दिन तक चलने ही नहीं वाला है क्योंकि ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो बस आप भी इसे मेरे कहने पर एक बार ट्राई कीजिएगा। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी ही नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.